Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ अफगानी सलवार की कटिंग और स्टिचिंग शेयर करूंगी। इसमें मैंने मियानी भी लगाई है और स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ को मैंने बताया, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये मेरा सवा दो मीटर कपड़ा, वैसे आप दो मीटर में भी चालीस इंच लंबाई तक आराम से शलवार बना सकते हैं। कपड़े को देखिए मैंने लंबाई में डबल फोल्ड करके रखा है, एक बार और चौड़ाई में फोल्ड कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये फोर फोल्ड में है कपड़ा। इधर से ये ओपन साइड है, इस तरफ से बंद साइड है। अभी सबसे पहले लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। आप जो अपनी सिंपल सलवार में लेंथ लेते हैं उससे एक इंच कम लेनी है लेंथ इसमें। जैसे कि मेरे शलवार की लेंथ रहती है चालीस इंच, तो मैं इसमें थर्टी नाइन इंच लूँगी रेडी लेंथ। अभी देखिए टेप को छः इंच तक इस तरह से बाहर की तरफ निकाल के रखना है, क्योंकि छः इंच का हमारी बेल्ट आएगी। इस तरह से मैं अभी थर्टी नाइन इंच पे निशान लगा लूँगी। अभी जो हमने उनतालीस इंच लंबाई का निशान लगाया है उसमें से डेढ़ इंच और कम कर देना है, क्योंकि डेढ़ इंच की हमारी पट्टी आएगी मोरी में। तो मेरे मेजरमेंट में साढ़े सैंतीस इंच हो रहा है, तो मैं साढ़े सैंतीस इंच पे इस तरह से निशान लगा दूंगी। ऊपर से इस तरह से रखेंगे टेप को और देख लेंगे कितना आ रहा है। मेरे इसमें ये साढ़े इकतीस इंच आ रहा है, तो मैं आगे की तरफ भी साढ़े इकतीस इंच पे निशान लगा दूंगी। अब इस मार्किंग को सीधा कर लेंगे। अभी सोलह इंच पे मोरी के लिए निशान लगाएंगे। अभी खुली वाली साइड से आसन के लिए निशान लगाएंगे। आसन के लिए जो भी आपका हिप का मेजरमेंट है उसको तीन से डिवाइड करना है और तीसरा हिस्सा लेना है। मेरे हिप का मेजरमेंट है बयालीस, उसको मैंने तीन से डिवाइड किया तो आता है चौदह इंच, तो मैं यहाँ चौदह इंच पे निशान लगा रही हूँ। देखिए इस तरह से छः इंच पहले बाहर की तरफ निकाल देना है और इस तरह से आप नाप के देखेंगे तो ये आठ इंच आ रहा है। अभी ये आसन वाली पॉइंट को जो हमने मोरी के लिए निशान लगाया दोनों को इस तरह से मिलाते हुए लाइन बना देना है। मैं मियानी लगा रही हूँ इसलिए मैंने सीधा मिला दिया है। अभी देखिए अगर आपको मियानी नहीं लगानी है तो अंदर की तरफ दो इंच पे निशान लगाना है इस तरह से, और इस तरह से क्रॉस कर्व का निशान बना के आप कट कर सकते हैं। अभी देखिए मोरी में मैं आधे इंच पे और निशान लगा रही हूँ कि आधा इंच हमारा जाएगा सिलाई मार्जिन में। इसको भी सीधा कर लेंगे और इसी मार्किंग के ऊपर कट कर देंगे। अभी देखिए जो नीचे से कपड़ा बचा है इसमें से हम अपनी बेल्ट, मोरी और मियानी निकाल लेंगे। मोरी के सेंटर में नॉच लगा देना है। अभी बेल्ट के लिए कपड़ा निकाल लेंगे तो इस तरह से देखिए फोल्ड कर लेंगे इसको।
देखिए इस तरह से मैंने साढ़े आठ इंच कपड़ा फोल्ड किया है। छः इंच हमारी रेडी बेल्ट है और उसमें दो इंच जाएगा इलास्टिक के लिए फोल्ड में और हाफ इंच जाएगा हमारा सिलाई में। अब इसकी चौड़ाई किस हिसाब से निकालनी हूँ मैं बताती हूँ आपको। तो जो भी आपके हिप का नाप है उसको दो से डिवाइड करना है और उसमें पाँच इंच प्लस करना है। मेरी हिप है फोर्टी टू इंच, मैंने उससे दो से डिवाइड किया तो इक्कीस इंच आता है और उसमें मैंने पाँच इंच प्लस किया तो छब्बीस इंच होता है। तो मैं यहाँ छब्बीस इंच पे मार्क कर रही हूँ। अभी एक इंच और मार्क कर देंगे क्योंकि दोनों तरफ से आधा आधा इंच जाएगा सिलाई में। अब इस मार्किंग को सीधा करके काट देंगे। अब देखिए कपड़ा इधर से भी फोल्ड है तो इसको इधर से भी कट कर देंगे। देखिए इस तरह से दो पार्ट हो गए, एक आगे का और एक पीछे का। अभी बचे हुए कपड़े में से मियानी कट कर लेंगे तो इस तरह से इसे ट्रायंगल में फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। मियानी की लेंथ के लिए जितना हमने क्रॉच लिया है, आसन लिया है, उतना ही हमको लेना है लंबाई। तो ये देखिए आठ इंच है तो मैं इधर आठ इंच ले लूँगी, इधर निशान लगा दूँगी और पाँच इंच चौड़ा ले रही हूँ मैं। इस तरह से मार्क करके कट कर देंगे। अब इसको इधर से भी कट कर देंगे तो ये दो पीस हो जाएगी मियानी की। अभी देखिए मियानी लगाने के लिए मैंने कपड़े को सीधा रखा है। अब जो आसन वाला निशान हमने लगाया था वहाँ पे देखिए इस तरह से मियानी को रखना है और दूसरी साइड पे भी दूसरी मियानी को रख देंगे और पिन लगा देंगे। देखिए सिलाई के बाद ये इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद दूसरा वाला पार्ट लेंगे और दोनों की सीधी साइड इस तरह से मिलाते हुए रखेंगे और देखिए इस तरह से दूसरे पल्ले में भी मियानी को जोड़ देंगे। चलिए मैं मशीन पे बताती हूँ आपको। देखिए इस तरह से सीधी सिलाई लगा के ज्वाइन कर देंगे मियानी को। अब देखिए इस तरह से सीधा करके एक बार और सिलाई लगा देंगे ऊपर से। सेम वे से दूसरी साइड वाली मियानी को भी ज्वाइन कर देंगे। इसको भी देखिए इस तरह से सीधा करके फिर ऊपर से सिलाई लगा देंगे। अभी दूसरा वाला पल्ला लेंगे और दोनों की सीधी साइड मिलाते हुए रखना है और क्रॉच एरिया में इस तरह से मियानी को ज्वाइन कर देना है।
अभी देखिए फिर से सीधा करके इस तरह से ऊपर से सिलाई लगा देंगे। देखिए इस तरह से मियानी ज्वाइन हो गई है। अभी दूसरी तरफ भी इस तरह से सिलाई लगा के ज्वाइन कर देंगे। इस तरह से हमारी दोनों मियानी लग गई है। बेल्ट की दोनों साइड पे हाफ इंच के मार्जिन पे सिलाई कर देनी है। साइड्स को सिलने के बाद अब दो इंच पे निशान लगा लेंगे इलास्टिक के लिए। देखिए इस तरह से निशान लगा के इस मार्किंग को सीधा कर लेंगे। अभी देखिए पहले हाफ इंच कपड़ा फोल्ड करना है, उसके बाद जो दो इंच का हमने निशान लगाया है वहाँ तक कपड़ा फोल्ड कर देना है। आप जितनी चौड़ी इलास्टिक ले रहे हैं उसी हिसाब से आपको कपड़ा फोल्ड करना होता है। अब देखिए इस तरह से फोल्ड करके पूरे में सिलाई लगा देंगे और थोड़ा सा पार्ट खुला रखेंगे इलास्टिक डालने के लिए। तो देखिए मैंने सिलाई लगा दी और थोड़ा सा पार्ट खुला रखा है। अभी देखिए बेल्ट को किस तरह से ज्वाइन करना है, तो शलवार को देखिए मैंने सीधा रखा है और इसको भी मैंने बेल्ट को भी सीधा रखा है। अब जो मियानी वाली सिलाई है और जो साइड की सिलाई है, बेल्ट की सिलाई है जो हमने साइड में लगाई थी, दोनों को मिलाते हुए इस तरह से दोनों की सिलाई को मिलाते हुए पिन लगा लेंगे। और सेम तरीके से देखिए पीछे की तरफ भी इस तरह से दोनों की सिलाई मिलाते हुए पिन लगा लेना है। इधर देखिए इस तरह से प्लेट्स आ जाएगी। शलवार का जो बैक पार्ट है पहले उसमें प्लेट्स बनाएंगे। शलवार का जो पीछे का पल्ला है उसमें हम सिर्फ दो प्लेट्स बनाएंगे। इस तरह से देखिए मैं एक एक इंच की दो प्लेट्स बना दूंगी। इस तरह से एक इंच मैंने फोल्ड किया और इधर इस तरह से सिलाई लगा देंगे। अब एक और प्लेट बना देंगे। इस तरह से हमने एक एक इंच चौड़ी दो प्लेट्स बनाई है बैक पार्ट में।
देखिए बस इतने ही सिलाई लगा के सिलाई उतार लेंगे। अभी आगे के पार्ट में प्लेट्स बनाएंगे। देखिए इस तरह से जो मियानी पे हमने लगाया था पिन, वहाँ पे रखना है मशीन को इस तरह से सेंटर में और प्लेट्स बनाते हुए जाना है। एक साइड पे पहले प्लेट्स बना लेंगे, फिर दूसरी साइड से बनाएंगे। आगे की तरफ छोटी छोटी प्लेट्स बनाना है। Thanks for watching. Please do like and subscribe to my channel and also share with your family and friends. अभी देखिए इधर से इतना हमारा कपड़ा बराबर हो गया, तो बस अब इतनी प्लेट्स आएगी। अभी इसको सीधी सिलाई लगा देनी है, पूरा पीछे तक सिलाई लगा देंगे। अब दूसरी साइड से प्लेट्स बनाने के लिए तो सेम उसी मियानी के पास रखना है मशीन को इस तरह से, और इस तरफ भी छोटी छोटी प्लेट्स बनाते हुए सिलाई लगा देनी है। अब देखिए इतनी प्लेट्स बन गई, अब कपड़ा सीधा हो गया तो पूरा बैक साइड तक सिलाई लगाते हुए पक्का कर देंगे सिलाई को। अभी देखिए सीधी साइड की तरफ भी इस तरह से सिलाई लगा देंगे ऊपर से, तो अच्छी फिनिशिंग आती है और प्लेट्स एकदम अच्छे से बैठ जाती है। अब इलास्टिक डाल देंगे, तो मैंने तीस इंच लंबी इलास्टिक लिया है। जो भी आपके कमर का नाप है, इलास्टिक आपको दो इंच कम लेनी है उससे। इस तरह सेफ्टी पिन की हेल्प से इलास्टिक को डाल देंगे। इलास्टिक को इस तरह से ओवरलैप करते हुए दो तीन बार सिलाई लगा देंगे। अभी इतना जो खुला हिस्सा है इस पे भी सिलाई लगा देंगे, लेकिन ध्यान से इलास्टिक पे सिलाई नहीं लगानी है। अब इस तरह से खींचते हुए गैदर को एडजस्ट कर लेना है। अभी देखिए दोनों साइड से इस तरह से खींचते हुए सेंटर में सिलाई लगा देंगे।
मोरी बनाने के लिए मैंने ये स्ट्रिप कट करके ली है। इसकी लंबाई जितनी आपको मोरी रखनी है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है। मुझे साढ़े छः इंच मोरी रखनी है तो उस हिसाब से मैंने सोलह इंच लंबी स्ट्रिप कट करके ली है और इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच लिया है। अभी देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करके सेंटर में नॉच लगा देंगे। शलवार के बॉटम में भी हमने देखिए सेंटर में इस तरह से नॉच लगाया था। अभी दोनों के जो कट है उसको मिलाते हुए इस तरह से पिन लगा देंगे। शलवार की सीधी साइड मैंने ऊपर की तरफ रखा है और स्ट्रिप को हम शलवार की उल्टी साइड की तरफ रखेंगे और इस तरह से सेंटर मिलाते हुए पिन लगा देंगे। अभी किनारे से देखिए डेढ़ इंच तक सीधी सिलाई लगाएंगे। अभी देखिए जो बीच का कपड़ा है इसमें प्लेट्स बनाते हुए जाना, छोटी छोटी प्लेट्स बना के सिलाई लगा देंगे। अभी सेंटर की पिन निकाल देंगे और दूसरे किनारे तक इस तरह से प्लेट बनाते हुए सिलाई लगा देनी है और सारी प्लेट्स एक ही डायरेक्शन में बनानी है। अच्छा देखिए दूसरे किनारे पे भी डेढ़ इंच तक हमको सीधी सिलाई लगानी है, प्लेट्स नहीं बनाना है। अब यहाँ तक सीधी सिलाई लगा देंगे। अभी देखिए पहले क्वार्टर इंच कपड़ा फोल्ड करना है, फिर जो हमने सिलाई लगाई है प्लेट्स पे वहाँ तक फोल्ड करके इस तरह से सिलाई लगा देंगे। मैं इसमें गोटा लेस लगाने वाली हूँ, तो देखिए इस तरह से अंदर की साइड रख के फिर आप सिलाई लगा सकते हैं। मैं लेस को ऊपर से लगाऊंगी तो पहले मैं इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा दूंगी। अभी जो मैंने सिलाई लगाई थी उसी सिलाई के ऊपर इस तरह से लेस को रख के सिल देंगे। सेम वे से मैं दूसरे किनारे पे भी लेस लगा दूंगी और ट्रायंगल वाला हिस्सा मैंने बाहर की तरफ रखा है। अभी सेंटर में मैं एक और लेस लगा रही हूँ मेरे कुर्ते से मैच करती हुई। आप चाहें तो इस तरह से लगा सकते हैं या आप खाली समोसा लेस लगाएंगे तो भी आपकी शलवार अच्छी दिखेगी।
इनर लेग की सिलाई लगाने के लिए पहले मोरी के लिए निशान लगाएंगे, तो जितनी आपकी मोरी रखनी है उतने आपको निशान लगा लेना। मैंने साढ़े छः इंच पे लगाया है निशान। सेम तरीके से दूसरी मोरी पे भी निशान लगा लेंगे। ये जो मियानी वाला हिस्सा है, पहले मैं इधर पिन लगा ले रही हूँ ताकि सिलने के टाइम पे कपड़ा खिसके नहीं और एकदम प्रॉपर सिलाई आएगी। इस तरह से हमारी अफगानी शलवार रेडी है। आजकल बहुत ट्रेंड में है। आई होप आपको पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।